बड़े आजीब सा है कि कल ही चुनो आयोग ने कहा है कि नौंबर के अंतक महराश में चुना हो जाएंगे और आज भारती जंता पार्टी और उनके साथियों ने अपना एजंडा खुलना सुरू कर दिया है। हमारी महिलाओं को इन दरिंदों से बचाया जाए इस पर चिंता करनीं चाहिए लेकिन शिंदे चरकार और भारती जंता पार्टी सिर्फ आने वाले विधान सबाचुनाओं में ध्रूइ करण किस तरीके से किया जाए किस परकार से हिंदू-मुस्लिम किया जाए लिखार से व विशेस वर को टार्गेट करके अपना वोड बैंक बढ़ा है इस पर विजी हैं। जिसे गायों की देख रेक हो सकती है और यहां तक कि उनके गोबर का भी एक उचित इस्टमाल हो रहा है। अब मुझे लगता है विश्वस तरपर आदरिनी प्रधानवंतरी जी की वज़े से इसको जो है सहर्ष जो है स्वीकारिता मिली है और महराष्ट सरकार ने भी इसको अपनाया है। मैं उनको बढ़ाई देना चाहते हूं इसके लिए। विपक्ष का कारे मुझे लगता है कि लोकतंत्र में सवाल उठाना है और वो सही मुद्दों पर सवाल उठाएं। और गाये जो है हमारी माता है वो हिंदू हो, मुसल्मान हो, सिको, इसाहियोः। सबको गाये दूद्द देती हैं सब उसका उतफाद लेते हैं और उसी से हमारे बच्चे बड़े हो रहे हैं। तो मुझे लगता है कि सभी के लिए गौव अंश बहुत जरूरी है और अब तो बड़ी बड़ी उनिवर्सिटीज ने अमेरिका तक ने गौव अंश के लिए जो है कहा है कि जो भी कुछ गौव दे रही है वो अमरित के स्वरूप है जीवन दायनी है सेल्स को री नर्चर कर रहा है तो इसकी एक्सेप्टेंस करें विपक्ष अच्छे मुद्दों पर जो है सवाल जवाब करें तो मुझे लगता है ज्यादा अच्छा है और भारतिये जन्ता पार्टी हमेशा से जो है गौर अक्षक के रूप में उभरी है हम आगे भी अच्छा काम करते रहेंगे अधरनी प्रधान मंतरी जी के नेतरतों में